आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा फ्रेंड कि अगर आपके किसी भी bluetooth speaker के बोर्ड का प्रिंट उखड़ जाता है, चाहे वो आपका battery का प्रिंट हो या फिर speaker का प्रिंट हो या फिर ऑन ऑफ़ बटन का प्रिंट हो, तो आप कैसे लाइन को ट्रेस करोगे, कैसे उसके अंदर वायर जोड़ोगे, कैसे उसके अंदर कनेक्शन करोगे, सब कुछ आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जब भी आपके पास कोई ऐसा बोर्ड हो जिसके प्रिंट निकल गए हो तो किस तरीके से आपको ट्रैक को पहचान के वायर को जोड़ना है, आप ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे मैं पहले इसको थोड़ा सा जूम कर लूँ ताकि आप बोर्ड को अच्छे से देख पाओ। तो ये जो बोर्ड है फ्रेंड मेरे पास है डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल के bluetooth का बोर्ड है ये। और इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमारे सारे प्रिंट उखड़ गए हैं। जैसे कि हमारे speaker की जहाँ पे वायर लगती है उसका भी प्रिंट उखड़ गया है, जहाँ पे हमारी battery की वायर लगती है वो भी हमारा प्रिंट उखड़ गया है, जहाँ पे हमारा ऑन ऑफ़ बटन लगा होता है उसका भी प्रिंट हमारा उखड़ गया है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीनों के पॉइंट बताऊँगा कि किस तरीके से आप पहचान के वायर को जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ और सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ पे हमारे speaker की वायर लगती है उस पॉइंट को आप कैसे पहचानोगे। तो बोर्ड को जूम करने के बाद आप देख सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे आपको एक सिक्स लैख की आईसी दिखाई दे रही होगी। ये हमारे बोर्ड की साउंड आईसी है। अब इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि इसके बिल्कुल पास में ही आप देख सकते हो कि हमारे speaker के पॉइंट होते हैं जहाँ पे हम speaker की वायर को जोड़ते हैं। यहाँ पे एस पी माइनस लिखा हुआ है और यहाँ पे एस पी प्लस लिखा हुआ है। तो एस पी माइनस वाले पॉइंट का तो प्रिंट हमारा ओके है, लेकिन एस पी प्लस वाले का हमारा प्रिंट उखड़ गया है। तो ऐसे में काफ़ी सारे लोगों को ये कंफ्यूजन रहती है कि यार अब वायर को हम जोड़े कहाँ पे, क्योंकि एक प्रिंट तो हमारा ओके है और दूसरा हमारा उखड़ गया है। तो देखिए फ्रेंड, सिंपल सी बात है, अगर इसका प्रिंट उखड़ गया है तो आप यहाँ पे वायर को सोल्ड नहीं कर सकते। लेकिन आपको क्या देखना है, अगर आपका यहाँ से प्रिंट उखड़ गया तो सबसे पहले आपको ट्रैक को देखना है कि यहाँ तक ट्रैक आ कौन सा रहा है। तो जैसे कि इस वीडियो के अंदर हम देख पा रहे हैं कि ये जो हमारी सिक्स लैख की आईसी है, इसके छः नंबर पिन से ये ट्रैक देखिए यहाँ से आके हमारे इस पॉइंट तक पहुंच रहा है। तो ऐसे में फ्रेंड हमें ये पता चल गया कि यही वाला जो ट्रैक है हमारा यहाँ तक आ रहा है आईसी के लेग तक। तो हम क्या कर सकते हैं, हम दो काम कर सकते हैं। एक तो आप क्या कर सकते हो, यहीं पे ब्लेड से इस ट्रैक को स्क्रैच करके यहाँ पे पॉइंट बना सकते हो, और दूसरा फ्रेंड आप सीधे ही इस पॉइंट पे वायर को जोड़ सकते हो, क्योंकि भाई यही ट्रैक तो यहाँ पे जा रहा है, बस यहाँ पे हम सोल्ड करते, इसे आप सीधा यहाँ पे भी कर सकते हो, काम चल जाएगा आपका। या फिर अगर आपको यहाँ पे सोल्डरिंग करने में दिक्कत हो रही है तो आप यहाँ से ब्लेड से स्क्रैच करके यहाँ पे पॉइंट बना सकते हो। देखिए किस तरीके से आपको बनाना है, सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा और कनेक्शन करके और सब कुछ चला के आपको दिखाऊंगा फ्रेंड, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको इस तरीके से ब्लेड लेना है, ठीक है। और ब्लेड को हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ट्रैक है, क्योंकि हमें ये तो पता चल गया कि ये ट्रैक यहाँ जा रहा है इस पॉइंट पे, तो ये ट्रैक है हमारा, तो इसको हम यहाँ पे बिल्कुल साथ में ऐसे स्क्रैच कर लेंगे। ऐसे आपको ट्रैक को स्क्रैच कर लेना है और ये हमारा पॉइंट यहाँ पे बन जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से आपको स्क्रैच करना होता है और ध्यान रहे कि आपको उसी पॉइंट को स्क्रैच करना है, कहीं आप इस साथ वाले को स्क्रैच मत कर देना, क्योंकि सोल्डरिंग करते समय अगर आपने इसको कर दिया तो हो सकता है कि कोई और प्रॉब्लम इसके अंदर हो जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से देखिए, ये हमने स्क्रैच कर दिया इसको। अब यहाँ पे क्या है फ्रेंड, आपको क्या करना है, हल्की सी पेस्ट लेनी होती है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हल्की सी पेस्ट लगा देते हैं इस तरीके से। आपको हल्की सी पेस्ट लेनी है और यहाँ पे इस पॉइंट पे हम हल्का सा लगा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने लगा दिया। अब हमें क्या करना है, सोल्डर आयरन की मदद से यहाँ पे लेयर चढ़ा देनी है और ये हमारा पॉइंट बन जाएगा। तो मैं इसको पहले देख लूँ यार, वायर कहाँ पे चलेगी इसकी। ये रहा, इसका सिरा ये गुम हो गया। तो यहाँ पे है फ्रेंड, अब मैं इसको क्या करता हूँ, थोड़ी सी लेयर चढ़ा देता हूँ। इस तरीके से आपको काम करना होता है। ये देखिए यहाँ पे करा, अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसको सोल्ड कर देंगे। तो देखिए हल्की से आपको लेयर बना लेनी है। तो ये देख लो, तो ये जो हमारा पॉइंट है ये हमारा बन गया है speaker का। इस पॉइंट पे आप वायर को जोड़ सकते हो या फिर आप सीधे यहाँ पे भी जोड़ सकते हो। अगर आपको जोड़ना है तो यहाँ से भी जोड़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जोड़ो यहाँ पे जोड़ो, क्योंकि ट्रैक तो एक ही है, तो आप इस हिसाब से जोड़ सकते हो। अब ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अगर आपका प्रिंट उखड़ जाता है speaker का तो इस तरीके से आपको ट्रैक को देखना होता है। अब इसका वाला जो ट्रैक है यहीं से ये कहाँ पे गया हुआ है, इस लेग पे गया हुआ है, तो आपको सीधा यहाँ अगर आपका प्रिंट उखड़ जाता है तो यहाँ पे आप जोड़ दोगे। इस तरीके से आपको देखनी होती है सारी चीजें। अब दूसरा देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आप देखोगे जहाँ पे हम battery की वायर को जोड़ते हैं, ये ट्रैक भी हमारा पूरा उखड़ गया है। तो यहाँ पे हम किस तरीके से वायर को जोड़ेंगे इसको आप समझिए। तो यहाँ पे फ्रेंड आपको पता ही होगा, इस बोर्ड को जब हम चार्ज करते हैं तो इसके अंदर हमें दो सप्लाई मिलती है, एक प्लस सप्लाई और एक माइनस सप्लाई। तो जो माइनस सप्लाई मिलती है फ्रेंड वो यहीं से होके पूरे बोर्ड के अंदर ग्राउंड हो जाती है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे टच करोगे तो यहाँ पे भी आपको माइनस मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए बी माइनस लिखा हुआ है तो यहाँ पे भी आप माइनस सप्लाई की वायर को जोड़ सकते हो, या फिर इसके ऊपर भी ये माइनस सप्लाई आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो माइनस आप कई जगह से ले सकते हो, लेकिन मेन जो प्रॉब्लम होती है हमारी प्लस सप्लाई की होती है। तो ये जो हमारा चार्जिंग जैक है, यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ से ये ट्रैक जा रहा है और इसके बीच में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और रेजिस्टेंस होके ये जो वायर आगे जा रही है ये हमारी एलईडी पे जा रही है। तो अगर ये हमारा चार्जिंग जैक ओके होता है तो यहीं से इसको सप्लाई मिल जाती है, ये एलईडी हमारी काम करने लगती है। और उसके बाद यहीं से ये सप्लाई देखिए कहाँ पे जा रही है, इस हमारे डायोड पे जा रही है। ये जो पीछे वाला हिस्सा है ये हमारे डायोड का प्लस हिस्सा है और आगे वाला हिस्सा ये हमारा माइनस हिस्सा है। तो ये डायोड के प्लस से होके ये डायोड के माइनस से निकली है ये सप्लाई, और यहाँ पे ये ट्रैक चला गया हमारे ऑन ऑफ बटन पे। अभी इसका जो प्रिंट है वो भी उखड़ गया और यहीं से जो सप्लाई गई ये देखिए यहाँ पे चली गई हमारे battery के प्लस पॉइंट पे। ये देखिए जो पॉइंट है ये हमारे battery का प्लस पॉइंट है और ये वाला जो है ये हमारा माइनस है। तो माइनस के लिए तो फ्रेंड यहाँ पे भी देखिए एक पॉइंट दे रखा है, आप माइनस वाली वायर यहाँ पे भी लगा सकते हो। बाकी मैंने आपको बता दी ये जो बॉडी है इसके ऊपर की, ये भी हमारी माइनस है, ये भी माइनस है, इसके ऊपर आप कहीं पे भी लगा सकते हो, या फिर ये यहाँ पे जो हमारी पाँच नंबर पिन होती है यहाँ से भी आप माइनस ले सकते हो। तो माइनस आप कहीं से भी ले सकते हो, लेकिन हमें प्लस देखना होता है। तो ये battery की आपको मैंने आपको बता दिया कि ये पॉइंट हमारा प्लस का है, तो इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये ट्रैक तो हमारा जा रहा है, तो आप यहाँ से स्क्रैच कर सकते थे। लेकिन इस बोर्ड के अंदर क्या हुआ फ्रेंड कि यहाँ से भी हमारा प्रिंट उखड़ गया, तो यहाँ से हमारी लाइन कट गई है। तो आपको कहाँ से देखना है, जहाँ से हमें लाइन मिल रही है, जैसे कि यहाँ से लेके यहाँ तक तो लाइन हमारी ओके है, इसके आगे हमारा प्रिंट मिस हो गया है, यहाँ से प्रिंट उखड़ गए हैं। तो हम क्या करेंगे, प्लस सप्लाई वाली वायर को यहाँ पे जोड़ेंगे। battery की एक वायर को आप यहाँ पे जोड़ सकते हो और दूसरी माइनस वाली को यहाँ पे जोड़ो या फिर यहाँ पे जोड़ो, क्योंकि माइनस हमें यहाँ से मिल जाएगा। ये बी माइनस लिखा हुआ है और माइनस ना दे रखा हो कहीं पे तो आप सिंपली इस बॉडी के कहीं पे भी ऊपर टच कर सकते हो, ये आपको माइनस मिल जाएगा। तो इस तरीके से प्लस यहाँ से मिल गया आपको और माइनस यहाँ से मिल गया। और बटन के लिए क्या है फ्रेंड कि बटन का भी कनेक्शन यहीं से जा रहा है हमारे बटन के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, बटन के लिए एक वायर को यहाँ पे जोड़ेंगे और दूसरी जो वायर हमारी टच होती है हमारे इस पॉइंट से टच होती है, तो इसको हमें देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें फिर से इसी तरीके से स्क्रैच करना पड़ेगा। तो देखिए इस तरीके से हम स्क्रैच कर लेंगे, क्योंकि ये वाली जो लाइन है इसको हमें स्क्रैच करके इसको ऑन करना पड़ेगा। जिस भी पॉइंट से आपका बटन ऑन होता हो फ्रेंड, उसी पॉइंट को आपको स्क्रैच करके ऐसे पॉइंट बना लेना है। अब यहाँ पे क्या हुआ फ्रेंड कि इस तरीके से मैं साफ कर रहा हूँ, तो इस वाले ट्रैक पे भी हमारा कुछ हिस्सा साफ हो गया है। तो आपको सोल्डरिंग इसी वाले पॉइंट पे करनी है, ना कि इस वाले पॉइंट पे। तो इसको आप कट कर सकते हो यहाँ से, क्योंकि यहाँ से लाइन तो कटी गई है, क्योंकि अगर इसके साथ भी लाइन जुड़ जाएगी तो हमारे speaker में कोई और प्रॉब्लम आ जाएगी। तो हम क्या करते हैं, इस वाले ट्रैक को यहाँ से कट कर देते हैं ताकि आगे सप्लाई ना जा पाए, क्योंकि पॉइंट बहुत बारीक बारीक है ना फ्रेंड, इसलिए दिक्कत होती है। तो मैं क्या करता हूँ, इस पॉइंट को हटा देता हूँ एक बार। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने क्या करा है, इस वाले पॉइंट को तो स्क्रैच कर दिया, ये जो पॉइंट है यहाँ से भी स्क्रैच हो गया था, तो इसको मैंने यहाँ से लाइन को कट कर दिया, क्योंकि इसका काम अभी फ़िलहाल है नहीं, हमें इस पॉइंट की ज़रूरत है। ये यहाँ से भी प्रिंट उखड़ गया था, तो अब हमें ये पॉइंट मिल गया यहाँ पे। अब एक पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट ये हो गया, तो हमारे दोनों पॉइंट बन गए और माइनस हम यहाँ से ले लेंगे। तो देखिए इसको भी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लेयर चढ़ा देता हूँ, सारे पॉइंट पे मैं लेयर चढ़ा देता हूँ फ्रेंड। उसके बाद मैं आपको इसको कनेक्ट करा के ऑन करके भी दिखाऊंगा, तो आप वीडियो को भाई पूरा देखें तभी आपको अच्छे समझ आएगा। तो इस पे हम यहाँ पे पेस्ट लगा देंगे, हल्की से आपको पेस्ट लगानी है और फिर से उसी तरीके से आपको सोल्डर की लेयर चढ़ा देनी है। देखिए इस तरीके से आपको हल्का सा लेयर चढ़ानी है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, जब भी आप पॉइंट को स्क्रैच करो तो दूसरे पॉइंट के साथ आपका पॉइंट टच नहीं होना चाहिए, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।
तो ये हो गया हमारा और यहाँ से हमारा माइनस मिल जाएगा। मैंने आपको कनेक्शन बताई दिए। तो, तो देखिए फ्रेंड ये चीज़ तो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि आपका किसी भी बोर्ड के अंदर अगर प्रिंट उखड़ जाता है तो किस तरीके से आप उसके ट्रैक को पहचान के फिर वहाँ पे पॉइंट बना सकते हो और उस पॉइंट पे आप वायर के कनेक्शन दोबारा से जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे भी उसी तरीके से हमने पॉइंट सारे बना लिए हैं। अब देखिए मैं फ्रेंड आपको सारे कनेक्शन जोड़ के दिखाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए और आपको पता चल जाए कि जो भी कनेक्शन मैंने आपको बताए हैं, जो भी पॉइंट आपको बताए हैं वीडियो के अंदर, वो सही तरीके से काम करते भी हैं कि नहीं करते। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड सबसे पहले हम speaker की वायर को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे एक वायर को हमें जोड़ना है और दूसरी वायर को हम इस पॉइंट पे जोड़ेंगे जो कि हमने स्क्रैच करके यहाँ पे बनाया है। तो मैं फटाफट यहाँ पे speaker की वायर को जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने speaker की दोनों वायर को जोड़ लिया है। एक तो मैंने इसी पॉइंट पे जोड़ दिया है और दूसरे को फ्रेंड जो पॉइंट हमने बनाया था स्क्रैच करके वहाँ पे मैंने speaker की दूसरी वायर को जोड़ दिया है। तो इस तरीके से हमने speaker की वायर को जोड़ दिया है। अब यहाँ पे हमें जोड़ना है battery की वायर को। तो देखिए battery की वायर के अंदर आपको पता ही है प्लस माइनस होता है। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हमारी प्लस सप्लाई आती है तो यहीं से हमारी सप्लाई यहाँ पे बटन पे भी जाती है और यहीं से सप्लाई हमारी battery के प्लस पॉइंट पे भी जाती है। तो यहाँ से तो हमारे ट्रैक यहाँ से खत्म हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, प्लस वाले को यहाँ पे जोड़ेंगे और माइनस सप्लाई के लिए मैंने आपको बताया या तो आप यहाँ पे भी जोड़ सकते हो या battery के माइनस पॉइंट पे भी जोड़ सकते हो या फिर इसके ऊपर जोड़ सकते हो। तो माइनस आपको कई जगह से मिल सकता है। तो मैं फटाफट क्या करता हूँ फ्रेंड, आपको battery के भी कनेक्शन करके दिखा देता हूँ और उसके बाद फिर हम इसको ऑन करके आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम इस वाली battery का यहाँ पे यूज करने वाले हैं। अगर आपके पास ये सेल वाली battery नहीं है तो आप कोई भी मोबाइल की battery यूज कर सकते हो, बस आपकी battery चार्ज होनी चाहिए। तो देखिए किस तरीके से हमें इसको सर्किट में जोड़ना है। तो इसके अंदर जैसे कि मैंने आपको बताया था फ्रेंड कि एक प्लस वाली वायर को तो हम यहाँ पे जोड़ेंगे। थोड़ा सा मैं जूम करके फिर से दिखा दूं आपको। ये जो प्लस वाली वायर है, ये देखिए, ये जो हमारी चार्जिंग सप्लाई की एक नंबर पिन है, यहाँ से जो सप्लाई आ रही है डायोड के इस पॉइंट पे आ रही है। तो हमें इस पॉइंट पे नहीं जोड़ना, हमें इस वाले पॉइंट पे प्लस वाली वायर को जोड़ना है। तो इस तरीके से हम इसके डायोड के इस वाले पॉइंट पे सोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस वाली वायर को जोड़ दिया और यहाँ पे आप माइनस को भी जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे आप ऑप्शन माइनस के काफ़ी सारे हैं, माइनस कहीं से भी आप ले सकते हो। ये हमने माइनस की वायर को भी यहाँ पे जोड़ दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड हमारी speaker की भी वायर जुड़ चुकी है यहाँ पे और ये हमारी battery की भी वायर जुड़ चुकी है। अब देखिए फ्रेंड, अब इसे हमें ऑन करना है। तो ऑन करने के लिए यहाँ पे बटन वगैरह तो है नहीं क्योंकि इसका बटन पूरा ख़राब हो गया था। तो देखिए किस तरीके से अगर आपको ऑन करना है, अगर आपकी बटन लगी भी हुई है उससे आपका speaker ऑन नहीं हो रहा, तो किस तरीके से आप इसे शॉर्ट करके ऑन कर सकते हो। तो देखिए इसके लिए आपको चिमटी की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहली बात ये ध्यान रखनी है कि जो भी आप battery लगाओ वो battery आपकी चार्ज होनी चाहिए, तभी ये ट्रिक काम करेगी, अदरवाइज काम नहीं करेगी। क्योंकि अगर battery आपकी चार्ज नहीं होगी तो आप बटन से भी ऑन करोगे तब भी आपका speaker ऑन नहीं होगा। अब इसके अंदर तो बटन ही नहीं है, ठीक है, और बटन होती भी है कई बार तो वो ख़राब होती है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो, बस आपकी पहले battery चार्ज होनी चाहिए और फिर आपको ऐसे पॉइंट को टच करना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो सप्लाई यहाँ पे आ रही थी ये बटन के ऊपर आ रही थी। अगर यहाँ पे प्रिंट होता तो हम इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को टच करते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रिंट नहीं है तो हम सीधा क्या करेंगे, ये प्लस वाले पॉइंट से और यहाँ वाले पॉइंट से दोनों को टच करेंगे। तो देखिए हमारा speaker ऑन होता है कि नहीं होता। तो, तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने टच करा तो आप सुन सकते हो कि हमारा speaker जो है वो ऑन हो चुका है।
Welcome to Texaco Music World. Bluetooth mode.
आपने देखा फ्रेंड, फिर से देखिए मैं टच कर रहा हूँ, ये मैंने इस पॉइंट पे रखा और इसको यहाँ पे रख रहा हूँ, तो ये हमारा speaker बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कोई भी दिक्कत इसके अंदर नहीं है।
Welcome to Texaco Music World. Bluetooth mode.
तो ये तो हमें पता चल गया फ्रेंड, इस तरीके से ये ऑन हो जाता है। अब ये जो माइनस वाली वायर है ना, इसको मैं हटा के आपको इस वाले पॉइंट पे भी टच करके दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। ये देखिए यहाँ से भी ये हमारा ऑन होगा। इसको मैं यहाँ से हटा लेता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पे रख देता हूँ और दोबारा से इसी पॉइंट को हम दोबारा से शॉर्ट करेंगे। और यही बात मैं आपको कमेंट में भी रिप्लाई करता हूँ फ्रेंड कि आप शॉर्ट करके देखो। तो शॉर्ट का मतलब ये होता है फ्रेंड कि सबसे पहले जो आपकी battery है वो चार्ज होनी चाहिए, लगभग 3.4 से ऊपर आपकी battery चार्ज होनी चाहिए। और उसके बाद फ्रेंड आपको ऐसे दोनों पॉइंट को टच करके देखना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ से हटा के इसको यहाँ पे टच करा है और ये देखिए मैं यहाँ से भी इसको टच करूँगा तो ये हमारा speaker ऑन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ से भी हमारा speaker ऑन हो रहा है।
Welcome to Texaco Music.
आप इस वाले battery के माइनस पॉइंट है यहाँ पे भी सोल्ड कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको टच करके और फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, तो इस तरीके से ही आप माइनस कहीं से भी दे सकते हो।
Welcome to Te-
माइनस कई जगह पे होता है, मेन जो देखना होता है हमें प्लस देखना होता है। अब कुछ लोगों के माइंड में ये हो रहा है कि सर हमारा ये जो वायर है क्या हम यहाँ पे नहीं लगा सकते, तो यहाँ पे आप लगा सकते हो और यहाँ पे लगाने पे आपकी battery भी चार्ज होगी। लेकिन इससे प्रॉब्लम ये बनेगी फ्रेंड कि ये जो लाल रंग की एलईडी है ये आपकी हमेशा जलती रहेगी। देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। इस वायर को मैं क्या करता हूँ, उस साइड जोड़ देता हूँ। ये देख लो आप, इस डायोड को इसीलिए लगाया जाता है फ्रेंड ताकि यहाँ से सप्लाई बैक हमारे एलईडी के न, अंदर ना जाए और चार्जर के charging pin पे ना आ जाए। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे इसको जोड़ देते हैं। ये मैंने यहाँ पे जोड़ दिया और इस वायर को हम यहाँ पे जोड़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड इस तरीके से मैंने जैसे वायर को जोड़ा तो ये जो हमारी चार्जिंग लाइट है ये हमारी जलने लगी है कंटिन्यू, जबकि हमने इसको चार्ज वगैरह नहीं लगा रखा। और आप चार्जर भी लगाओगे ना इसके अंदर तो इसकी भी जो एलईडी है ये भी हमारी कंटिन्यू जलेगी। ये देखिए मैं इसको आपको लगा के दिखाता हूँ, ये देख लीजिए। तो दोनों की लाइट हमारी जल रही है, यहाँ की भी जल रही है, यहाँ की भी जल रही है। इसको मैंने चार्ज भी नहीं लगा रखा। तो ये वाली प्रॉब्लम आपकी बन जाएगी फ्रेंड अगर आप इस प्लस वाली वायर को डायोड के उस साइड में लगाओगे। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ जानी चाहिए। माइनस के लिए आपको पता चल गया कि यहाँ पे आप इसे कहीं पे भी लगा सकते हो। तो मैं फटाफट इसके जो वायर के कनेक्शन है दोबारा से लगा देता हूँ। तो ये माइनस वाली वायर लग गई, प्लस वाली को हम हटा के डायोड के उस साइड में लगा देंगे। ये सारी चीज़ें जब तक प्रैक्टिकली मैं नहीं बताता लोगों को तब तक समझ नहीं आता इसमें, तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊँ फ्रेंड। वीडियो ज़रूर मेरी लंबी होती है लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये चीज़ें आपको पता चल गया और ये भी आपको पता चल गया कि हम इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को जब शॉर्ट करते हैं तो हमारा speaker ऑन होता है। अब इसका मतलब ये नहीं है फ्रेंड कि जितने भी bluetooth के speaker के बोर्ड हैं सभी के अंदर यही पॉइंट हमारे शॉर्ट करने पे speaker ऑन होगा।
आपको चेक करना पड़ेगा। कईयों में तो ये होता है कि ये वाला जो पॉइंट है और ये है, इसको शॉर्ट करने पे ऑन होता है। कईयों में ये जो पॉइंट है और ये वाला जो पॉइंट है इसको शॉर्ट करने पे होता है। क्योंकि ना ऐसे डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल के speaker तो बहुत आए हुए हैं, लेकिन उनके अंदर जो बोर्ड होते हैं वो अलग अलग होते हैं। ये देखिए एक पुराना बोर्ड मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हो, ये हमारे पास पुराने मॉडल का बोर्ड है और ये भी हमारा डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल का बोर्ड है। अब इसके अंदर देख लो फ्रेंड क्या क्या फ़र्क है इसके अंदर, आपको देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर की आईसी देख लो और इसके अंदर की आईसी देख लो, कितना फ़र्क है। इसमें कोई दूसरी आईसी लगी है और इसके पॉइंट के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे battery वाला पॉइंट यहाँ पे दे रखा है। तो इस तरीके से फ्रेंड इनके जो कनेक्शन वगैरह होते हैं थोड़े से अलग अलग होते हैं। और एक बोर्ड और है मेरे पास, ये देख लो आप, इसके अंदर थोड़ा सा फ़र्क है। अब इसके अंदर देखिए छोटी सी आईसी लगी हुई, इसमें लंबी लगी है और इसमें बहुत ज़्यादा लंबी लगी है इस तरीके से। तो ये है तो बोर्ड हमारे डब्ल्यू एस आठ सौ सत्तासी मॉडल के bluetooth के, लेकिन इनका जो डिजाइन है, सर्किट डिजाइन है, वो बिल्कुल अलग है, इसीलिए इनके कनेक्शन हमारे अलग-अलग होते हैं। तो आपको सभी पिन को अलग-अलग टच करके देखना पड़ेगा। बस कंडीशन यही है फ्रेंड कि आपकी जो battery है वो चार्ज होनी चाहिए, तभी ये speaker आपका ऑन हो पाएगा। तो ये चीज़ें हमें समझ में आ गई। अब कुछ लोग सोचते हैं कि जैसे कि हमारे पास ये सेम बटन नहीं है तो अब हम क्या करें। तो अगर आपके पास सेम बटन नहीं है तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी इसके अंदर बटन लगा सकते हो। मार्केट में कई तरह की बटन मिल रही है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको ये खटके वाले ही बटन लगानी है। इसकी जगह पे अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, ये वाली बटन यूज करेंगे जो कि मैं बहुत ज़्यादा यूज करता हूँ। आपको ज़रूरी नहीं है कि यही बटन करो, मार्केट में बहुत तरह की बटन आती है, आप कोई भी बटन यूज कर सकते हो। तो मेरे पास ये वाली बटन है तो मैं यहाँ पे इस वाले बटन का यूज करूंगा। तो देखिए इसके अंदर हमें क्या करना है, उसी दो पॉइंट को हमें सोल्ड कर देना है और हमारा speaker ऑन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हम इसको सोल्ड कर देंगे। ये बिल्कुल आसान होता है। अगर आपके बटन ख़राब हो जाए तो इसी तरीके से आपको दो पॉइंट पे सोल्ड करना होता है। ये मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ, ये मैंने सोल्ड कर दिया और इसको मैं इस वाले पॉइंट पे सोल्ड करूँगा। ये वायर थोड़ी सी मैं छील लेता हूँ। तो ये मैंने वायर को छील लिया है। अब हम क्या करेंगे, कहाँ पे गया ये पॉइंट, ये रहा। तो यहाँ पे हम इसको सोल्ड कर देंगे। इस तरीके से फ्रेंड आपको जुगाड़ करके सारा काम कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से मैंने इसके सारे कनेक्शन कर लिए हैं और यहाँ पे हमने बटन भी लगा लिया है, ये हमारा speaker भी लग गया है, सारा कुछ इसके अंदर सिस्टम हो गया है। थोड़ा सा मैं जूम को कम कर दूं तो यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी लग चुकी हैं, कोई भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ से हमने एक बटन भी अलग से लगा ली है। अब इसकी मदद से हम इसको कभी भी ऑन कर सकते हैं और बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये काम कर रहा है।
Welcome to Texaco Music World. Bluetooth mode.
अभी मेरे पास कोई मोबाइल वगैरह है नहीं फ्रेंड, नहीं तो मैं आपको गाने वगैरह प्ले करके दिखाता। फिलहाल ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, कोई भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है।
Line
ये देखिए,
FM tuner.
आप सुन सकते हो फ्रेंड, तो बहुत बढ़िया तरीके से ये काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इसी तरीके से फ्रेंड अगर आपके किसी भी speaker का या फिर कोई भी डिवाइस हो जिसका प्रिंट उखड़ जाए तो आपको पहले उसके ट्रैक को देखना है कि वो ट्रैक आ कहाँ से रहा है और जा कहाँ रहा है। तो आप उस ट्रैक के बीच में कहीं भी उसको स्क्रैच करके पॉइंट बना के उसे सोल्ड कर सकते हो, जैसे कि मैंने इस बोर्ड के अंदर आपको सब कुछ प्रैक्टिकली करके दिखा दिया है। इसके आपने देख लिया फ्रेंड कि हमारे speaker के भी प्रिंट उखड़े हुए थे, हमारे बटन के भी प्रिंट उखड़े हुए थे, हमारी battery के भी प्रिंट उखड़े हुए थे। इस तरीके से आपको कनेक्शन को पहचान के सही तरीके से वायरिंग करनी है और ये सारा काम चल जाता है भैया। इसी तरीके से सारी चीज़ें होती हैं और जो चीज़ें होती हैं मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ फ्रेंड। कोई भी फेक वीडियो आपको हमारे चैनल पर नहीं मिलेगी, तो आप हमारे चैनल पर विश्वास कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।